हाथरस हादसे के बाद एक्शन में अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद, बाबा सूरजपाल को फर्जी संत किया जा सकता है घोषित, खुद को भगवान बताने वाले बाबाओं पर भी होगी कार्रवाई। कुमाऊं में आफत की बारिश जारी, सीएम धामी ने वर्चुअली की अधिकारियों के साथ मीटिंग, अलर्ट रहने के साथ लोगों की मदद करने के आदेश, सीएम ने कहा लोगों की सुरक्षा पर फोकस। यूपी में सभी सरकारी स्कूलों में लगेगी डिजिटल अटेंडेंस, शिक्षकों पर भारी पड़ेगी लेत लतीफी, ऑनलाइन अटेंडेंस के विरोध में शिक्षक संगठन। लखनऊ एसिड अटैक केस में बड़ा खुलासा, पीड़ित के मौसेरे भाई ने रची थी साजिश, आरोपी के मोबाइल पर दी थी छात्रा की लोकेशन। मौलाना तौकीर रजा का विवादित बयान, आरएसएस पर लगाए गंभीर आरोप, कहा मुस्लिम लड़कियों का मजहब बदलवाया जा रहा। पहाड़ के मैदान तक बाढ़ बारिश ने बढ़ाई मुसीबत, यूपी में नदियों का जलस्तर बढ़ने से कई इलाकों में पानी भरा, उत्तराखंड समेत पहाड़ी राज्यों में बढ़ी परेशानी। ग्रेटर नोएडा में एक होटल में चोरी की वारदात, चोरों ने एसी और टीवी पर किया हाथ साफ, छह बेडशीट की मदद से फरार हुए चोर, सीसीटीवी में कैद हुई घटना। अयोध्या में सावन मेला और कांवड़ यात्रा पर एटीएस और एसटीएफ की रहेगी नजर, ड्रोन कैमरे से मेले की लाइव स्ट्रीमिंग होगी, सरयू नदी में एनडीआरएफ एसडीआरएफ की टीम रहेगी तैनात। बुलंदशहर में बुलडोजर चलाकर अतिक्रमण हटाया गया, नगरपालिका की टीम ने जुर्माना भी लगाया। पीएम मोदी दो दिनों के दौरे पर रूस रवाना हो गए हैं, राष्ट्रपति पुतिन से पीएम करेंगे मुलाकात, पांच साल बाद पीएम मोदी रूस जा रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने बालावाली नदी पर बने तटबंध की मरम्मत कराने पर उठाए सवाल, कहा सरकार को राहत बचाव के काम में लेनी चाहिए तेजी। अनंत राधिका की शादी से पहले गृह पूजा की तैयारी, एंटीलिया में छाई रौनक। आज से यूपी में शुरू हो रहा अनफिट स्कूल वाहनों के खिलाफ अभियान, सीएम yogi के निर्देश पर बड़ा एक्शन, वाहनों की फिटनेस, परमिट, बीमा और प्रदूषण समेत जरूरी कागज की होगी जांच। नीट यूजी परीक्षा सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज, कोर्ट के फैसले पर छात्रों की टिकी नजर, अनियमितताओं संबंधी 38 याचिकाओं पर होगी सुनवाई। आज की बुलेटिन में बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ।